मुख्यतः प्रक्रिया, नियम, तकनीक और समय सारिणी पर आज विस्तार से चर्चा हुआ कि किस प्रकार से ये सदस्यता आगे बढ़ेगी, क्या नियम होंगे, what will be the technicalities, समय सारिणी, टाइम टेबल क्या होगा, कब से आरंभ होगा और कब तक ये चलने वाला है ये प्रक्रिया, और इसके नियम क्या होंगे, किस नियम के अंतर्गत यह कार्य होगा, इसका जो आज वर्कशॉप कार्यशाला हुआ उसको आप लोगों ने आज मीडिया में भी दिखाया। आप सभी जानते हैं कि 1 सितंबर से, इसी वर्ष के 1 सितंबर से ये सदस्यता ड्राइव, सदस्यता अभियान आरंभ होने वाला है। इसमें मुख्यतः जो उद्देश्य है वह है 10 प्लस मेंबरशिप, 10 करोड़ प्लस मेंबरशिप बनाना, 10 करोड़ से अधिक लोगों को भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनाना। जो राज्य अभी चुनाव में जाने वाले हैं या चुनाव में जा, जाने की घोषणा हो गई है, उन राज्यों की ये जो मेंबरशिप ड्राइव है यह बाद में होगा और तब इस संख्या में और इजाफा होगा। आरंभ किया गया है 1 सितंबर से मेंबरशिप ड्राइव 4 आयामों से आगे बढ़ेगा। एक आयाम है मिस्ड कॉल। टेलीफोन में मिस्ड कॉल के माध्यम से लोग भारतीय जनता पार्टी से जुड़ पाएंगे। दूसरा आयाम है क्यूआर कोड। ये मॉडर्न जमाना है, स्वाभाविक रूप से जिसके पास स्मार्टफोन है क्यूआर कोड को स्कैन करके उसके माध्यम से वो भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बन सकता है। नमो ऐप के माध्यम से भी सदस्यता ग्रहण किया जा सकता है और साथ ही साथ bjp.org अर्थात भारतीय जनता पार्टी के वेबसाइट के माध्यम से भी सदस्यता ग्रहण कर सकता है कोई भी व्यक्ति इस देश का। आप सभी जानते हैं कि मूल उद्देश्य विस्तार है। किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी अपने विचारों का, अपनी विचारधारा का जनता के बीच विस्तार कर सके, उसी मूल उद्देश्य को लेकर यह जो राजनीतिक परंपरा है इसे भारतीय जनता पार्टी समय-समय पर आगे बढ़ाती है। आज के मार्गदर्शन में हमारे नेतृत्व ने, शीर्ष नेतृत्व ने दो शब्दों का विशेष प्रयोग किया है और वो दो शब्द हैं सर्वस्पर्शी और सर्वसमावेशी। यह जो अभियान चलने वाला है, मेंबरशिप ड्राइव चलने वाली है, इसमें किस प्रकार की सदस्यता ड्राइव होनी चाहिए, यह अभियान कैसी होनी चाहिए? यह सर्वस्पर्शी होनी चाहिए, अर्थात हमारे बूथ तक, सब तक यह माध्यम पहुंचना चाहिए। हमारे जो शीर्षस्थ नेतृत्व है, जो सबसे ऊपर के नेतृत्व हैं, वो राज्य राज्य जाएंगे, वो प्रदेश स्तर तक प्रवास करेंगे। जो हमारे प्रदेश के नेता हैं वो प्रदेश से जिला तक जाएंगे, जो जिला के नेता हैं वो जिला से हमारे मंडल तक जाएंगे, जो मंडल के नेता है वो मंडल से शक्ति केंद्र तक जाएंगे और जो शक्ति केंद्र के नेता हैं वो बूथ तक जाएंगे, ताकि सर्वस्पर्शी सभी का स्पर्श हम कर सके और सभी को ये मौका हम दे सके कि आओ हमारे साथ जुड़ जाओ।